हेलो एव्रिवान कैसे हैं आप लोग आई होप आप अच्छे होंगे इस वीडियो में हम देखने वाले हैं हीप के बारे में हाना हीप क्या होता है इसके बारे में हम पढ़ने वाले है binary heap is binary tree, जो हमारी heap होती है, वो क्या होती है, एक तरीकी की binary tree होती है, अब जो heap होती है, वो दो तरीकी की होती है, जो उसकी property होती है, वो दो तरीकी की हो सकती है, एक होती है max heap, और एक होती है min heap, जो हमारी heap होती है, एक होती है max heap, और एक होती है min heap, ठीक है, अब जो heap होती है, वो दिखती कैसे उसका structure किस तरीके का होता है जो हमारी हीब होती है वो जो है complete binary tree की जैसे दिखती है जो complete binary tree होती है हमारी आप complete binary tree आप जानते हैं ऐसी ट्री जिसके all level जो है fill होने चाहिए completely fill होने चाहिए except last level हाना except last level मतलब पूरे जो trees को कंप्लीट वारवाईनरी tree होती है यह पूरे लेवल फिल होने चाहिए outta पूरे लेवल रास्ट लेवल भी किस तरीके का fill होना हाना अज जाए तो हम उसको complete binary tree बोलते है जो a वह हमी takiego किस तरीके दिखती है जो रूर्जश होता है जो रूर्जवन होता है वह largest moot नोड होता है पूरे नोड का ठीक है आप जैसे कि यह नोड आपको 90 दिख रहा है यह सबसे लार्जस्ट नोड होगा यह पूरे नोड में से ठीक है फिर 90 से जो कम वैल्यू है वो लेफ्ट में होगी और राइट में होगी हाना जो 90 से कम वैल्यू होगी वो लेफ्ट में होग है हना तो इस तरीके से चल्हेग इस हुल माक्सम मैक्स हीप होता है जो इसके चल्ट होता है वो मेक्सम मुmm होता है अपने चाइ नोड से ठीग है अब जिस कि 70 जो है छ्ट आर्जेस्ट वेल्व होकि अपने चाइयड लॉट से। चाइलल नोट से जो है लार्जस्ट वैली हो गे है। इसे जो बड़ी value होगी है ना root node से जो बड़ी value होगी उसके child में आएगी जैसे 20 10 से बड़ी है और 30 10 से बड़ी है ठीक है इसी तरीके से जो 30 का child होगा वो अपने root node से बड़ा होगा 30 का child 64 है वो root node से बड़ा है अपने root node से बड़ा है ठीक है 67 अपने root node से बड़ा हुआ है हना तो इस तरीके से जो है मिन हीप हमारा जो है बन के तयार होता है ठीक है अब इसमें क्या करते हैं जब तक एक लेवल भर नहीं जाता है अगले लेवल को उपन नहीं करते हैं जब हम हीप को बनाते हैं तो क्या करते हैं जब तक एक लेवल भर नहीं जाएगा जब तक अगल लिख दिया हाना, एक note हमने a लिख दिया, फिर उसको हम Left से start करेंगे, Left क्राइट हना, तो Left हमारा b हो गया, फिर ठीक है, फिर हम right लिखेंगे, ठीक है हमारा राइट हो गया, ठीक है, तो ये एक level फिल हो गया, फिर इसके बाद लेवल जब भर जाने का बाद फिर next level open करेंगे तो next level क्या हो गए D हो गया तो left to right हम var 데 भरेंगे फिर इसके बात हम E भरेंगे ठीक है फिर के बात सी में आएं गया टो left to right हम भरेंगे फिर इसके बद हमने पर कोई value नहीं ही तो इसको इतना ही हम छोड़ देगा तो इस तरीके से जो है हम binary heap को हम हम बनाते है ठीकर अब इसको हम represent कैसे करते हैं एरे में अगर हम इसको store करना है तो किस थरीके सा हम store करेंगे अब अज Coleman से स्कोड़्राइभल सा उसी लेवल में Cristo करते है कि में जिसे हमारा root node है वह a में सबसे पहले ऑमाले ओरे में आ गया वो पी है 2nd वालए àre में आ गया 3rd वाले यह फोर्त वाले में आ गया । I हमार फिप्त वाले में आ गया और E हमारा 6 वाले में इस तरीके से आरे में हमारा फिलिंग होती है थीक है। अब हमें कोई हमें heat tree दे रखी है, अगर हमें कोई भी heat tree दे रखी है, तो उसका parent node निकालना, उसका left child निकालना, किस तरीके से निकालेंगे, उसके बारे में हम समझते हैं. तो जो हमारा कोई मानली जी ये ट्री है, ये हमें 3 देराका है, तो इसका जो root, Node होगा, इसका index , फिर ऐसके बाद और way, two होगा , फिर left one होगा, right two होगा , फिर left वाला से हमें पैरेंट नोड निकालना है अगर हमें किसी भी ट्री का पैरेंट नोड निकालना है हमें ट्री नहीं दे रखिए हमें तो हमें इसका पैरेंट नोड निकालना है ठीक है तो हम पैरेंट नोड कैसे निकालेंगे पैरेंट नोड निकालने के लिए पहले हमें इंडेक्स नंबर पता होना चाहिए उस नोड का उसका पहले इंडेक्स नंबर पता होना चाहिए माल लिजे इंडेक्स नंबर माल लिजे वन है इंडेक्स नंबर माल लिजे वन है तो इसका parent node कितना हो गया, 0 हो गया, इसका parent node क्या हो गया, 0 हो गया, तो 0 में क्या है, A है, तो B का parent क्या है, A है, उसी तरीके से, जो है, किसी भी node के left child को निकालना है, माल लिजे ये node है, B है, इसके left child को हमें find out करना है, B के हमें left child को find out करना है, तो हम किस तरीके से find out करेंगे तो देखते हैं, जैसे कि माल लिजे, हमें left child निकालना है B का, तो हमें 2 into I, I क्या है, I मतलब उसकी value, वना B की value, जो node है, उसकी value, तो B into 1, sorry, 2 into 1, तो 2 into 1, 2 हो गया, plus 1, तो क्या हो गया, 3 हो गया, तो इसके left child की value क्या होगी, 3 हो, ठीक है, इसी तरीके से अगर हमें right child की value निक निकालनें, किस तरीके से निकालेंगे, इसके index की value into 2, इसके index मतलब 1 है, और into 2, कितना हो गया 2, और plus 2, कितना 4 हो गया, तो इसके जो right child की value है, वो 4 है, ठीक है, इस तरीके से जो है, हम किसी भी array से, या किसी भी node की, अगर हमें index value पता है, तो उसके हम parent node निकाल सकते है, उस level order traversal technique में भी used in a achieved by the array representation, इसमें हम क्या करते है, level order traversing का use करते है, heap में, level order traversing का हम use करते है, heap में, ठीक है, all element descending order, अगर all element descending order में है, array में all the element descending order में लिखे है, हमाले नंबरिंग है, descending order में, जिससे 4, 3, 2, 1, तो वो हमें क्या कहलाएगी, वो हमारी कहलाएगी, definitely max heap कहलाएगी, वो क्या कहलाएगी, max heap कहलाएगी है हमारी, क्योंकि 4 से लेकर के कम होते चले जारे है, मतलब maximum से लेकर के, minimum तक जा रहे है, तो ये हमारी क्या कहलाएगी, maximum heap कहलाएगी, अगर descending order में लिखे हुए है, तो definitely maximum heap कहलाएगी, ठीक है, all element not descending order, अगर all element जो दिये ग हो सकते हैं और नहीं भी हो सकते हैं इस तरीकी की हीप क्या बोलेंगे मिन हीप बोलेंगे इसको डैफिनेटली मिन हीप बोलेंगे ठीक है अगर औल element ascending order में नहीं है अगर कोई भी ऐसा element है जो ascending order में नहीं है ठीक है तो वो min heap हो भी सकता है और min heap नहीं भी हो सकता है ठीक है तो यह note करने वली बात है यही मैंने आपको बता दी then हम कुछ problems के बारे में देखते हैं कि यह किस तरीके से हम problem solve करते हैं हीप के बारे में ठीक है binary max heap implemented using an array कोई binary max heap बना रखा है array के थरू हाना which one of the following max heap हाना इन चार option दे रखा है इसमें से max heap कौन से है ठीक है तो हम किस तरीके से इसको हम find out करेंगे हम जो है tree बना करके इसको हम find out करेंगे ठीक है तो हम पहली option ले लेते हैं क्योंकि हमें option check करके ही हम इसको हम solve कर सकते हैं और कोई तरीका नहीं ठीक है तो हम पहले पहले वाली error ले लेते हैं पहले 25 ले लेते हैं 25 ले लिया हमने फिर 14 और 16 इसके नीचे आ जाएगा फिर next level हम fill करते हैं left to right, ठीक है, तो हम पर left वाले में 13 और 10 रखेंगे हैं, तो 14 से कम है 13 और 10, ठीक है, फिर इसके बाद हम 8 और 12 को रखेंगे हैं, 16 में हम 8 और 12 को रखेंगे, तो हमारा जो है, ये tree बनके तयार हो गया, तो ये हमारा tree जो है, सही लग रहा है, क्योंकि 25 से कम पहले 25 है, फिर 12 और 16 है, तो 25 से 12 और 16 कम है, ठीक है, ये हमें समझ में आ गया, फिर इसके बाद हम 12 में क्या रखेंगे, हम 13 और 10 रखेंगे, तो 13 तो 12 से बड़ा है, 13 जो है 12 से बड़ा है, तो ये हमारी max heap नहीं के लाएंगे, तो इस question में जो हमारा answer हो जाएगा, वो पह झाल कोसी कि बड़ा है, फिर 12 और. कर दो हम ये हमारा सय तो 13 और is जो है, वो ज हुआ च forg को स्थाशर है, हम 1 रखेंगे, रखेंगे know.